Hello friends, तो आज इस वीडियो में मैं सभी powerbank module के बारे में जानकारी दूंगा ए टू जेड, हर एक चीज़ कितना output है, कौन सा बेस्ट है, कौन सा फास्ट चार्ज करेगा। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपके लिए ऐसे कंटेंट आते रहेंगे। तो सबसे हम पहले हम बता देते हैं कि हम आठ चीज़ों में इसका डिफरेंस करेंगे कि कौन सा बेस्ट है। तो सबसे पहले कहाँ से ख़रीदे, प्राइस कितना, capacity, output current, charging indicator, full charging indicator, input current, phone charging test ampere, which one is best, current consume battery. तो सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे छोटे वाले powerbank module की, जो कि है single USB powerbank module. ये सिंगल बैटरी पे चलता है। जैसा कि आप फोटो में देख रहे होंगे, ये वाला powerbank module इस वाले powerbank में यूज़ होता है। तो अब इसकी बात करते हैं, इसमें आप देख सकते हैं, इसमें आपको दो इंडिकेशन लाइट मिल जाती है, वन माइक्रो USB मिल जाता है जिससे आप इसको चार्ज कर सकते हैं, और एक वन USB output के लिए मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं इसमें आपको दो इंडिकेशन लाइट मिली है और इसमें बैटरी का पॉजिटिव नेगेटिव लिखा आता है। तो अब इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी चार्जिंग टेस्ट करेंगे कि ये चार्जिंग पे कैसे इंडिकेशन देता है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको चार्ज में लगाया है और ये रेड और ब्लू लाइट जल रहा है, क्योंकि अब ये चार्ज हो रहा है। जब ये फुल चार्ज हो जाएगा तो ये ब्लू लाइट जलेगा। मुझसे कुछ टेस्टिंग के वक्त कुछ छूटना है, इसके लिए मैंने टेबल बना लिया है, one U S B, one S U S B quality, second U S B, three U S B. तो मैंने आपको इसमें बता दिया है कि चार्जिंग इंडिकेटर कैसा है, रेड एंड ब्लू लाइट, और फुल चार्जिंग इंडिकेटर क्या है, वो ब्लू लाइट है, ब्लू लाइट जलती रहेगी। तो मैं इसको आपको capacity बता देता हूँ, जो है five thousand milli ampere maximum है। आप इसमें फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर तक दे सकते हैं। और अब बात करते हैं इसके जो प्राइस है, जो इसका प्राइस है वो एटी नाइन पर पीस मैंने लिया है अमेज़ोन से। मैंने ये भी आपको बता दिया कि ये मैंने कहाँ से लिया और इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा सभी की। तो ऐसे ही हम टेस्टिंग करते रहेंगे, और अगर मुझसे कुछ छूट जाए तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको इंस्टेंट रिप्लाई दे दूंगा। बस आपको एक ही काम करना है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। तो अब इसमें जो चीज़ें बच गई है वो भी मैं अच्छे से बता देता हूँ। तो अब मैं इसके output करंट आपको चेक करा देता हूँ कि यह output कितना करंट दे सकता है। तो मैंने इसको आप देख सकते हैं सिर्फ पॉजिटिव साइड से जोड़ा है लाइट के साथ, नेगेटिव साइड से नहीं जोड़ा, क्योंकि मैं इसको सीरीज में टेस्ट करूँगा, क्योंकि हमें करंट टेस्ट करना है और करंट हमेशा सीरीज में ही टेस्ट होता है। तो मैंने मल्टीमीटर को भी एम्पियर पे सेट कर दिया, आप देख सकते हैं। जैसे मैंने इसको टच करता हूँ, आप मल्टीमीटर पे देख सकते हैं ये one point fifty six current output दे रहा है, मतलब ये बहुत ज़्यादा करंट output कर रहा है। और आप देख सकते हैं ये ब्लू लाइट की चार्जिंग इंडिकेट कर रहा है।
तो अब मैंने इसमें output करंट भी टेस्ट कर लिया, आपने देखा ही होगा 1.56 एम्पियर ये output कर रहा था, जो कि बहुत अच्छी बात है। ये मैंने सोचा नहीं था, तो मैंने इसको भी टिक कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो अब इसके अगला जो है इनपुट करंट, इनपुट करंट मतलब हम इसको चार्जिंग में कौन कितना करंट दे सकते हैं। जो इसका चार्जिंग करंट है वो है वन एम्पियर। आप इसमें सिर्फ वन एम्पियर के अडेप्टर से ही चार्ज कर सकते हैं, तो हम इसको भी टिक कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं जितने भी मॉड्यूल है ये सभी वन एम्पेयर के चार्ज को ही करते हैं। तो आ, मतलब कि आप इसमें सिर्फ वन एम्पेयर का इनपुट ही दे सकेंगे चार्जिंग में। तो हमने ये सभी में कर लिया, तो हम सभी में टिक कर लेंगे क्योंकि वीडियो पहले बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए हम इसमें भी टिक कर लेते हैं, इसमें भी और इसमें भी। और जो विच वन इज़ बेस्ट है ये तो मैं एंड में बता दूंगा। और बचता है फ़ोन चार्जिंग टेस्ट, तो ये भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो अब हम चलते हैं इसके अगले वाले में, क्योंकि हमने इसके सभी टेस्ट कर लिए हैं। इसी प्रकार हम अगले का भी टेस्ट करेंगे। तो ये भी मैंने अमेज़न से परचेज़ किया था और जो ये वाले का प्राइस है वो है सेवेंटी नाइन। आप देख सकते हैं मेरे पास ये वाला है वन USB, जो अच्छी क्वालिटी में, इसमें आपको पुश स्विच मिल जाता है और जो है वो फोर इंडिकेटर लाइट मिल जाता है चार्जिंग के लिए, जो कि twenty five percent, fifty percent, seventy five और हंड्रेड परसेंट को शो करता है। इसमें आपको micro USB B type मिल जाता है और एक USB output मिल जाता है। और जो इसकी capacity है वो है टेन थाउजेंड एम ए एच। एक भाई ने मुझे कमेंट करके ये भी पूछा था कि M I ten thousand M A H के powerbank में कौन सा मॉड्यूल यूज़ करे, तो आप ये वाला मॉड्यूल यूज़ कर सकते हैं, ये उसमें बिल्कुल फिट हो जाएगा। तो मैंने आपको इसके चार्जिंग इंडिकेटर के बारे में बता ही दिया। तो इसका जो फुल चार्जिंग इंडिकेटर है वो सभी लाइट जलेंगी, मतलब ये फुल चार्ज हो चुका है। तो हम इसमें भी थोड़ा टिक कर लेते हैं, जो कि मैंने इसका capacity बता दिया है वो ten thousand ampere milli ampere बता दिया है मैक्सिमम, और ये एम आई के powerbank में यूज़ कर सकते हैं। तो जिसका आउटपुट करंट है वो अभी हम चेक करेंगे। जो इसका चार्जिंग इंडिकेटर वो भी मैंने आपको बता दिया कि इसमें twenty five, fifty, seventy five, hundred percent show करता है, तो इसको भी टिक कर लेते हैं। और फुल चार्जिंग इंडिकेटर भी मैंने आपको बता दिया कि चारों लाइट जलेंगी जब, तो ये फुल चार्ज हो जाएगा, तो हम इसको भी टिक कर लेते हैं। तो अब हमारा इसमें रह गया फ़ोन चार्जिंग, ये भी मैं दिखा दूंगा। और करंट कंज्यूम बैटरी कि ये कितना बैटरी को एफिशिएंस देगा, मतलब आप इसमें अगर तीन हज़ार एम ए एच की बैटरी यूज़ करेंगे तो आपको ये कितना जो फ़ोन है चार्ज करेगा। तो मैं आपको बता दूं कि सेवेंटी परसेंट तक दे देता है एफिशिएंस। मतलब अगर आप इसमें तीन thousand, three thousand M A H की बैटरी यूज़ करेंगे तो आपको ये सेवेंटी परसेंट तक फ़ोन चार्ज करके दे देगा, जो कि बहुत अच्छी बात है।
तो अब हम इसके भी आउटपुट करंट जो है वो टेस्ट कर लेते हैं, जैसे हमने पहले वाले की किया था सेम वैसे। तो अब मैंने इसके भी कनेक्शन कर लिया है, पॉजिटिव पे पॉजिटिव और नेगेटिव पे नेगेटिव। तो अब हम इसके भी आउटपुट करंट की टेस्टिंग कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले इसके स्विच को पुश करके इसकी बैटरी परसेंटेज शो कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट शो कर रहा है, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट चार्ज नहीं है, ये कोई नाइन्टी परसेंट चार्ज है। तो अब मैं इसको चार्ज लगा के टेस्ट करा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं चार्जिंग पर अभी चौथी लाइट ब्लिंक कर रही है, मतलब ये फुल चार्ज नहीं है। तो ये फुल चार्ज हो जाएगा तो चारों लाइट जलेंगी। तो अब इसके भी हम जो आउटपुट करंट है वो टेस्ट कर लेते हैं, जैसे हमने पहले वाले की किया था सेम वैसे ही। तो पहले हम इसको कनेक्ट करते हैं और उसके बाद इसकी एक टेस्टिंग कर लेते हैं कि ये वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा, क्योंकि टेस्टिंग भी तो ज़रूरी है।
तो आप देख सकते हैं ये वर्क कर रहा है, बहुत अच्छा ग्लो कर रहा था और ये ऑन हो चुका है। ये सब ऑटोमेटिक ऑन हो जाते हैं और ऑटोमेटिक दस सेकंड में ऑफ भी हो जाते हैं। तो अब इसको मल्टीमीटर से चेक कर लेते हैं आउटपुट करंट, जैसे हमने पहले वाले का किया था सीरीज वाइज। तो जल्दी से अब इसका टेस्ट करते हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा ग्लो कर रहा है और ये 2.10 एम्पेयर करंट आउटपुट कर रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो आपने देख लिया होगा ये बहुत अच्छा वर्क कर रहा है। तो अब मैं इसको फिर से आपको चार्ज लगा एक बार शो करा देता हूँ कि ये चार्जिंग पे कैसे इंडिकेटर कर रहा है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको चार्ज में कनेक्ट किया और उसके पहले तीसरी लाइट जली, फिर चौथी जली, मतलब अभी ये सेवेंटी परसेंट चार्ज है। तो अब हम इसके पहले मार्किंग भी कर लेते हैं कि क्या क्या हमने टेस्ट कर लिया। तो इसका जो आउटपुट करंट है वो आपने देख लिया होगा, टू पॉइंट टेन एम्पेयर जो है इसका आउटपुट करंट है, इसको हम टिक कर लेते हैं। तो फोर चार्जिंग जो टेस्ट है वो हम एंड में करेंगे सभी का। और जो करंट कंज्यूम बैटरी है वो मैंने आपको बता दिया कि सेवेंटी परसेंट सब में देता है, लिखा नाइन्टी परसेंट होता है किसी किसी में, लेकिन वो देता सेवेंटी परसेंट ही है। मैंने सबको टेस्ट किया हुआ है।
तो अब चलते हैं टू USB वाले powerbank module की तरफ। ये भी powerbank बनाने में यूज़ होता है। आप देख सकते हैं जैसा कि अभी आपको फ़ोटो में दिखाई दे रहा होगा, ये इन सब powerbank में यूज़ होता है। तो ये भी बहुत अच्छा है, टू USB वाला है, माइक्रो USB चार्जिंग इनपुट के लिए है, जो कि वन एम्पेयर ही है। और मैंने आपको इसको, इसकी जो चार्जिंग इंडिकेटर है उसके बारे में बता ही दिया, twenty five percent, fifty percent, seventy five percent, hundred percent. और फुल चार्जिंग पे चारों लाइट ग्लो करेंगी। तो इसकी भी हम जल्दी से टेस्टिंग कर लेते हैं। और लेकिन उससे पहले हम इस पर मार्क कर लेते हैं इसके प्राइस का, सबसे मेन बात जो है। तो ये भी अमेज़न से मिलेगा। जो इसका प्राइस है वो थोड़ा ज़्यादा है, वो वन ट्वेंटी नाइन है अमेज़ोन पर। जो इसका capacity है वो भी टेन थाउजेंड मिली एम्पेयर है। और जो इसका आउटपुट है वो अभी हम टेस्ट करेंगे। और जो मैंने इसका चार्जिंग इंडिकेटर आपको बता दिया, twenty five percent, fifty percent, seventy five percent, hundred percent, इसको भी टिक करते हैं। फुल चार्जिंग भी मैंने आपको बता दिया, इसको भी टिक कर लेंगे। और जो बचे हैं वो हम एंड में तो करेंगे ही। तो अब चलते हैं इसका आउटपुट करंट में।
सॉरी फ्रेंड्स, मैं इसकी टेस्टिंग नहीं कर सकता क्योंकि ये थोड़ा ख़राब हो गया है। मैंने इसको सुबह ही टेस्ट करते थे, बहुत अच्छा वर्क कर रहा था, लेकिन अभी पता नहीं इसको क्या हो गया। मैंने इसको कनेक्ट किया बैटरी के साथ तो ये चार्जिंग इंडिकेट कर रहा है, ये ख़राब हो चुका है, लेकिन ये फ़ोन चार्ज करता है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं सीधा थ्री USB वाले powerbank module में। इसको करते हैं साइड में। तो आप देख सकते हैं ये थ्री USB वाला powerbank module है। इसमें आपको थ्री USB मिल जाता है, तीनों में आउटपुट करंट अच्छा मिलता है। इसमें आपको पुश स्विच अलग मिल जाता है नीचे की तरफ, और चार्जिंग इंडिकेटर लाइट भी आपको उसके नीचे ही मिलता है, और एक इसमें फ्लैश लाइट में मिल जाता है।
तो अब हम इसकी भी बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो इसका प्राइस है, इसका जो प्राइस है वो 89 है अमेज़ोन पर, और जो इसकी capacity है वो फिफ्टीन थाउजेंड एम एच है। और जिसमें ये जो powerbank module है, ये जिस powerbank में यूज़ होता है वो आप फ़ोटो में देख सकते हैं।
तो अब हम इसका थोड़ा मार्किंग कर लेते हैं कि कुछ छूट तो नहीं रहा बताने वाला। तो अब हम इसका प्राइस की बात करते हैं, 89 है और ये भी अमेज़ोन पे है। इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जो इसकी capacity मैंने आपको बताई वो फिफ्टीन थाउजेंड एम एच है, इसको भी हम लिख लेते हैं। और जो इसका आउटपुट करंट है वो हम चेक कर लेंगे। चार्जिंग इंडिकेटर पुराने जैसा सेम है, 25%, 50%, 75%, 100%। और फुल चार्जिंग पे चारों लाइट ग्लो करेंगे, लेकिन इसमें जो है ब्लू लाइट जलती है, वाइट नहीं, जो कि बहुत अच्छा लगता है ब्लू लाइट देखने में। तो हम इसको भी टिक कर लेते हैं जल्दी से। और जो इसका इनपुट करंट है वो भी मैंने आपको बताई दिया, 1 एम्पियर ही रहेगा। और जो इसका फ़ोन चार्जिंग टेस्ट है वो हम अभी करेंगे, सभी का एक साथ करेंगे। तो अब जिसका पहले हम आउटपुट करंट टेस्ट कर लेते हैं कि ये आउटपुट करंट कितना देता है, और उसका फ्लैश लाइट भी ऑन करके हम देख लेंगे।
तो आप देख सकते हैं मैंने इसके कनेक्शन कर लिए, पॉजिटिव पॉजिटिव और नेगेटिव पे नेगेटिव। तो मैं इसके आपको फ्लैश लाइट ऑन करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं ऑन हो चुकी है। हमें इसको ऑन करने के लिए दो बार स्विच को पुश करना होता है और ऑफ़ करने के लिए भी दो बार पुश करना होगा। तो मैं इसका आउटपुट करंट सीधा चेक करा देता हूँ। सीरीज़ में इसको कनेक्ट करते हैं मल्टीमीटर के साथ, एम्पियर पे सेट करके मल्टीमीटर को। तो नेगेटिव पे पॉजिटिव और जो लाइट का एक बचा है उसमें नेगेटिव। तो आप देख सकते हैं लाइट बहुत अच्छी ग्लो कर रही है और 1.99 करंट तक ये गया था, उसके बाद ये बंद हो गया। तो आपने देखा होगा ये भी बहुत अच्छा वर्क कर रहा है। तो अब मैं इन सब की फ़ोन चार्जिंग टेस्ट करके दिखा देता हूँ कि कौन सा सबसे अच्छा है और बेस्ट कौन सा, वो भी बताऊँगा।
तो हमने अपनी तरफ से सभी टेस्ट कर लिए, जो इसका आउटपुट करंट था वो भी मैंने टेस्ट कर लिया, जो आया था 1.99 के हिसाब से वो भी बहुत अच्छा था। तो हम इसको 1.99 एम्पियर लिख देंगे और उसको भी टिक कर देंगे। जो 2 USB वाला था वो भी बहुत अच्छा वर्क करता है, लेकिन आपने देख लिया होगा वो थोड़ा ख़राब था। तो अब सीधा इसका जो लास्ट बचा है वो है फ़ोन चार्जिंग टेस्ट। तो अब हम इसको भी टेस्ट करेंगे और बताएंगे कौन सा बेस्ट होगा।
तो आप देख सकते हैं अब मैंने 1 USB वाले powerbank module को बैटरी के साथ कनेक्ट कर लिया है, क्योंकि अब मैं इसका फ़ोन चार्जिंग टेस्ट करूंगा। और मैंने फ़ोन में भी एक्यू बैटरी ऐप को डाउनलोड कर लिया जिससे मैं इसका एम्पियर को टेस्ट कर सकूं। आप देख सकते हैं मैं इसको जैसे चार्ज में लगाता हूँ ये चार्ज होना स्टार्ट हो गया है और उसमें ब्लू लाइट भी जलने लगी है। तो आप देख सकते हैं। तो मैं इससे आपके आपको मिली एम्पियर दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं ये 846 मिली एम्पियर से चार्ज हो रहा है, मतलब ये 800 मिली एम्पियर आपको आउटपुट दे ही देता है फ़ोन में।
जो कि बहुत अच्छी बात है। तो अब हम दूसरे वाले वन USB वाले की चार्जिंग टेस्ट करेंगे, इसको भी सेम करेंगे वैसे ही। तो इसको भी मैं अब कनेक्ट करता हूँ, आप देख सकते हैं जैसे मैंने इसको कनेक्ट किया ये ऑटोमेटिक ऑन हो गया। इसकी लाइट थोड़ी ख़राब सी है, लेकिन आप देख सकते हैं वर्क बिल्कुल अच्छा कर रहा है, फ़ोन चार्ज कर रहे हैं। और ये 927 मिली एम्पियर से चार्ज कर रहा है, मतलब 1 एम्पियर अप्रॉक्स output milli ampere दे रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो अब इसी प्रकार 3 USB वाले को भी टेस्टिंग कर लेते हैं। तो इसको अब मैं फ़ोन से कनेक्ट करता हूँ, आप देख सकते हैं फ़ोन चार्ज नहीं हो रहा। जैसे मैं इसको कनेक्ट करूँगा फ़ोन चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा। अब मैं इसको कनेक्ट करता हूँ, इसके पीछे एक स्विच भी है, उसको हमें ऑन करना पड़ेगा, तब ये जाके स्टार्ट होगा। तो जैसे मैं स्विच को पुश करता हूँ, आप देख सकते हैं ये फ़ोन चार्ज होना स्टार्ट हो चुका है, लाइट ऊपर जल चुकी है और ये ये भी वन एम्पेयर से चार्ज कर रहा है। Nine hundred five, nine hundred sixty, one ampere approx है ये भी, ये भी बहुत अच्छा चार्ज कर रहा है। तो अब बात आती है कि सबसे अच्छा बेस्ट कौन सा है। तो मैं अपनी तरफ से बताऊं तो मुझे सबसे अच्छा जो लगा इन चारों में से वो लगा वन USB वाला, क्योंकि ये सस्ता भी है, सेवनटीन रुपीज़ का है और जो इसका output है वो वन एम्पेयर है और ये एम आई के powerbank में भी फिट हो जाता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी। ऐसे कंटेंट आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे।